आज मैं पनीर की ऐसी सब्ज़ी बनाने जा रही हूँ कि आप एक बार खाएँगे तो बार बार खाने की इच्छा होगी और एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाने की इच्छा होगी। तो चलिए चलते हैं। यहाँ पर हम लिए हैं 500 ग्राम प्याज, इसको हम अच्छी तरह से छील लिए हैं और दो टमाटर लिए हैं। इसको हम इस तरह से पीस बना लिए हैं। अब हम इसे उबालेंगे। तो इसके लिए हम एक प्रेशर कुकर लिए हैं। इसमें हम प्याज को डाल दिए हैं और दो टमाटर को डाल दिए हैं। हाफ चम्मच नमक डाले हैं और थोड़ा सा पानी डाले हैं एक कटोरी। अब हम इसको चूल्हा पर चढ़ा दिए हैं और ये तीन सीटी देगा तब हम इसको उतार लेंगे। अब हम पनीर का पीस बना ले रहे हैं। हम टोटल यहाँ पर 400 ग्राम पनीर लिए हैं। 400 ग्राम पनीर का हम टुकड़ा बना लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई को चूल्हा पर चढ़ाए हैं। इसमें हम चार चम्मच सरसों का तेल डाले हैं और पनीर को इसमें हम फ्राई कर ले रहे हैं। पनीर फ्राई कर लेने से इसका टेस्ट अच्छा हो जाता है। आप चाहें तो कच्चा पनीर से भी बना सकते हैं सब्जी। इसे धीरे धीरे पलटना है। पनीर बहुत ही सॉफ्ट है। पनीर फ्राई हो गया है। तो अब हम उसी सरसों के तेल में आधा चम्मच जीरा का फोड़न डाले हैं। जीरा लाल हो गया है तो खड़ा गरम मसाला उसमें हम डाले हैं। थोड़ी सी अदरक डाले हैं कूट करके। ये हम एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डाले हैं। हाफ चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाले हैं। हाफ चम्मच हल्दी पाउडर डाले हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर डाले हैं। हाफ चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाले हैं और हाफ चम्मच जीरा पाउडर डाले हैं और स्वाद अनुसार नमक डाले हैं। हम यहाँ पर एक चम्मच नमक डाले हैं छोटा चम्मच से। अब हम इसको अच्छी तरह से चला देंगे, मसाला को भूनना है।
यहाँ पर हम कसूरी मेथी को थोड़ा सा रोस्ट कर ले रहे हैं सब्जी में डालने के लिए। देखिए प्याज और टमाटर उबल गया है, तो अब हम उसी मसाला में इसको डाल देंगे जिसमें हम इस कढ़ाई में हम मसाला भूंजे हैं। टमाटर के ऊपर के छिलका को हम हटा दिए हैं। उबालने के बाद ये छिलका आसानी से हट जाता है। अब हम इसको अच्छी तरह से कूच देंगे जिससे कि ये मसाला में अच्छी तरह से मिल जाए। प्याज और टमाटर उबालने के बाद ये अच्छी तरह से कुचा जाता है। इसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगी। प्याज और टमाटर को अच्छी तरह से हम कूच दिए हैं। प्याज और टमाटर अच्छी तरह से भुना गया है। तो अब हम इसमें जो पनीर फ्राई किए हैं उसको हम डाल दिए हैं। डालकर हम अच्छी तरह से इसको चला देंगे जिससे कि ये नीचे से जले नहीं। धीरे धीरे आपको चला देना है। और जो रोस्ट किए थे कसूरी मेथी, इसको हम डाल दिए हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अब जिसमें हम, जिस पानी में हम प्याज और टमाटर को उबाले थे वो पानी हम उसमें डाल दिए हैं। इससे ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। वो पानी को बर्बाद नहीं करना है। पनीर की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार है। आप इस तरह से सब्जी बनाएंगे और खाएंगे तो आप होटल जाना भूल जाएंगे। होटल से भी ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है।
आप ये वीडियो किस शहर से देख रहे हैं मुझे कमेंट करके बताएँ।